हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो हमारा दूसरा वीडियो है जिसमें हम प्रैक्टिकल प्रोग्राम्स के थ्रू देखेंगे कि कैसे हम लोग डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ को यूज़ कर सकते हैं एनोटेशन में। तो बिल्कुल जो पुराना प्रोग्राम है उसमें ही हम कुछ मॉडिफिकेशन करके फिर से उसे लिखेंगे ताकि हम डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ को प्रैक्टिकली कैसे यूज़ करें ये समझ सकें, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हमें दो दो पैकेजेस इंपोर्ट करने होंगे। पहला पैकेज है एनोटेशन और दूसरा रिफ्लेक्ट, और ये दोनों packages Java dot lang package के से बिलोंग करते हैं, मतलब सब पैकेजेस हैं जावा डॉट लैंग पैकेज में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको इंपोर्ट करना होगा, import Java dot lang dot annotation. ये आपका हो गया पहला पैकेज। स्टार का यूज़ करने का मतलब है इसके सारे क्लासेस इंपोर्ट हो जाएंगे। दूसरा है import Java dot lang dot reflect. इसका मतलब है कि दूसरा जो पैकेज है ये Java dot lang dot reflect, इसके सारे क्लासेस क्या हो जाएंगे, इंपोर्ट हो जाएंगे। अब हम क्या करना है, अब हमें एक ऐसा एनोटेशन डिक्लेयर करना है जिसमें डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ भी हम दे सकें। तो सबसे पहले तो आपको रिटेंशन पॉलिसी बताना होगा। उसके लिए आपको यहाँ पर रिटेंशन कीवर्ड का use, R E T E N, sorry, retention हमने लिखा, और यहाँ पर retention policy dot run time आपको लिखना होगा। Retention policy dot run time, यहाँ पर हमने ये लिखा, ठीक है। और उसके बाद आपको एनोटेशन डिक्लेयर करना होगा, इंटरफेस माई एनो, ये हमने पहला डिक्लेयर कर दिया। अब इसके अंदर दो वेरिएबल्स थे। वेरिएबल्स कहने का मतलब है सिंपली एब्स्ट्रैक्ट मेथड जो हम लिखते हैं उसे वेरिएबल्स भी बोल सकते हो, क्योंकि मोस्टली हम लोग उसे वेरिएबल के रूप में ही यूज करते हैं। तो ठीक है, तो पहला हमारा स्ट्रिंग टाइप का था, अगर आपको याद हो स्ट्रिंग एस टी आर, ऐसा तो हमने लिखा भी था। डिफ़ॉल्ट वैल्यू इसकी क्या दे दी थी हमने, आपको याद हो, डिफ़ॉल्ट वैल्यू हमने टेस्टिंग दी थी, ठीक है, ये आपका हो गया। और दूसरा था इंटीजर टाइप का वी ए एल, और इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज मान लो कि हम लोग नाइन थाउजेंड दे रहे हैं। शायद पिछली बार हमने कुछ डिफरेंट वैल्यू दिया था, बट इस बार हम नाइन थाउजेंड दे रहे हैं। तो ये हमने क्या किया, ये हमने सारे पैकेजेस जो रिक्वायर्ड थे इंपोर्ट कर लिया और साथ में हमने अपना जो एनोटेशन है वो डिक्लेयर कर दिया। अब इस एनोटेशन को यूज़ करने की बात है, तो एक क्लास ले लेते हैं, क्लास का नाम मेटा, यही हम लोग लेते आ रहे हैं। अब इस मेटा में के अंदर हम लोग एक मेथड लिखेंगे public static public static static method लेने से फ़ायदा ये है कि आपको ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, वॉइड मतलब कोई रिटर्न टाइप नहीं है, और माई मेथ, ये हमारा हो गया मेथड। अब इस मेथड के साथ हम लोग अगर चाहें तो एक हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग एक एनोटेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो at the rate of annotation का नाम क्या है हमारा, माई एनो। माई एनो एनोटेशन का नाम है, वो हमने लिखा। और हम लोग चाह चाह रहे हैं कि डायरेक्ट हम लोग डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ को यूज़ कर लें, तो इसके अंदर कोई वैल्यूज़ असाइन करने की, किसी वेरिएबल में असाइन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से हमने लिख लिया, ठीक है। अब क्या है, अब सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले तो हमें इस मेटा का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा। तो ऐसा लिख सकते हैं, meta O B is equal to new meta. ये मेटा हमारा क्रिएट हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, क्लासेस हासिल करने होंगे इस ऑब्जेक्ट को यूज़ करके, उस क्लासेस के बेस पे मेथड्स हासिल करने होंगे, और फिर हम कुछ प्रिंट कराना चाह रहे हो तो वो सब करना होगा। बट ये देखिए, आप क्लासेस ऑब्टेन करना चाह रहे हो, उस क्लास के बेस पे आप मेथड ऑब्टेन करना चाह रहे हो, ऐसा संभव है कि मेथड्स अवेलेबल हो ही ना, तो हो सकता है कि उस केस में आपका क्या आ जाए, एक्सेप्शन आ जाए। एक्सेप्शन क्या था, कुछ इस टाइप का एक्सेप्शन था, नो सच मेथड एक्सेप्शन। तो उससे बचने के लिए हमें जो क्लासेस ऑब्टेन करने वाले कोड हैं या मेथड्स ऑब्टेन करने वाले कोड जो लाइंस हैं उसे हमें ट्राई के अंदर लिखना होगा, ठीक है। तो मैं इधर लिख देता हूँ। तो सबसे पहले हमें ट्राई के साथ यूज करना हो, स्टार्ट करना होगा। ट्राई हमने लिखा, ट्राई के अंदर अब क्या करना है, सबसे पहले हम क्लास का इस ऑब्जेक्ट से क्लास ऑब्टेन करें, मतलब ये ऑब्जेक्ट जिस भी क्लास से बिलोंग करता है उस क्लास का एक रिप्रेजेंटेशन हमें ऑब्टेन करना है। उसके लिए हम एक क्लास है जावा में क्लास टाइप का, जिसके बारे में हम लोग काफ़ी डिस्कशन कर चुके हैं, उसका यूज करेंगे, ठीक है। तो class C is equal to O B है, तो O B dot get class. ये गेट क्लास मेथड के बारे में हम लोग काफ़ी चर्चा कर चुके हैं, और ये हमने क्लास इस तरह से क्या हुआ हम लोग हासिल कर चुके हैं, ठीक है। अब इस क्लास का यूज करके हमें मेथड हासिल करना है। तो method m is equal to C dot get method. अब हम एक पर्टिकुलर मेथड हासिल करना चाह रहे हैं, तो उस मेथड का नाम हमें बताना होगा। मेथड का नाम है माई मैथ।
माई मेथ, ये मेथड हमारा आ गया। ठीक है, हमने मेथड हासिल कर लिया और एम वेरिएबल्स में इसको असाइन किया है। अब इस मेथड का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, एनोटेशन ज्ञात कर सकते हैं। एनोटेशन का टाइप हमारा क्या है, माई एनो टाइप का एनोटेशन है। तो हमें माई एनो टाइप का रेफरेंस वेरिएबल लेना होगा इस एनोटेशन को स्टोर करने के लिए। सिंपली अगर फंडा बोला जाए तो, तो क्या करते हैं, माई एनो टाइप का एक रेफरेंस वेरिएबल लेते हैं, एनो नाम दिया हमने, और स्पेस यहाँ पर नहीं है, मैं नीचे लिख देता हूँ। यहाँ पर हासिल करने के लिए यहाँ पर एम जो हमारा मेथड का ऑब्जेक्ट है उसका यूज करना पड़ेगा। गेट एनोटेशन मेथड को कॉल करना होगा। Get annotation, get annotation method को हमने कॉल कर तो दिया, बट ये संभव है कि इस मेथड से बिलोंग करने वाले बहुत सारे एनोटेशंस हैं। इस केस में तो एक ही है, बट आप चाहो तो मल्टीपल एनोटेशंस को यहाँ पर इस तरह से यूज कर सकते हो आप। उस केस में हमें यहाँ पर समझना होगा कि कौन सा एनोटेशन हम लोग हासिल करना चाह रहे हैं। तो उस एनोटेशन को हमें एज आर्गुमेंट एक क्लास के फॉर्म में, डॉट क्लास के फॉर्म में पास करना होगा। ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर, ये जो माई एनो है, माई एनो डॉट क्लास हमें यहाँ पर लिखना होगा। माई एनो डॉट क्लास ये हमने लिख दिया, और इसे हम लोग, अ, जो है इस पर्टिकुलर एन, माई एनो टाइप के एनोटेशन को ज्ञात करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, हाँ, तो अब ये हासिल हो जाएगा हमारा ये एनोटेशन। अब आप चाहो तो इस एनोटेशन का यूज करके इसके वैल्यूज को आप प्रिंट कर सकते हो, मतलब इसके अंदर के वैल्यूज एस टी आर और वी ए एल के वैल्यूज को आप लोग प्रिंट कर सकते हो। तो मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ system dot out dot print L N, short में ही लिख रहा हूँ मैं, और इसमें मैं लिख देता हूँ क्या प्रिंट कराना है। सबसे पहले आपको प्रिंट कराना होगा N O N O dot S T R. Print करने के टाइम पे आपको बिल्कुल मेथड के फॉर्म में यहाँ पर बताना होगा, प्लस स्पेस देकर एन ओ डॉट दूसरा जो हमारा है वी ए एल, इसे हमें प्रिंट करना होगा। ये हमारा प्रिंट हो जाएगा। हम्म। ये हमने प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर लिखा। यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है, अगर हमने यहाँ पर तो कोई वैल्यूज असाइन नहीं किया है, असाइन करने के टाइम पे आपको ये ब्रैकेट्स यूज़ नहीं करने हैं, बट जहाँ पर प्रिंट कराने की बात है तो वहाँ पर आपको ब्रैकेट्स यूज़ करने होंगे, इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, तो ये आप ध्यान दो, तो हमने ट्राई के अंदर ये सब कुछ लिखा है। तो अब हम इसे क्लोज करते हैं और कैच क्लाउज का यूज करते हैं। कौन सा एक्सेप्शन हमें कैच करना होगा यहाँ पर, तो वो है no such method exception. Catch की अगर बात की जाए तो वो है नो सच मेथड एक्सेप्शन।
टाइप लेकर, और अगर इसे हैंडल करना हो तो कुछ भी आप कर सकते हो, आप चाहो तो प्रिंट कर सकते हो। सिंपली हम लोग यहाँ पर मैं फुल्ली स्पेसिफाई कर देता हूँ क्योंकि हमारे पास स्पेस है। System dot out dot print L N, सीधा मैं लिख दूँ not found, मतलब कि नहीं मिला। क्या नहीं मिला? मेथड नहीं मिला। ठीक है, इसे हम लोग क्लोज कर देते हैं। अब एक चीज़ जो हम लोग कई प्रोग्राम्स में हम लोगों ने सिर्फ बातें की थी, हम लोगों ने लिखा नहीं था, इसे हम क्या कर सकते हैं, इसे मेन मेथड से इस माई एनओ, इस सॉरी मेन मेथड से इस माई मेथ मेथड को हम लोग कॉल कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें मेन मेथड लिखना होगा और माई मेथ को कॉल करना होगा। मेन मेथड लिख दूं मैं, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन लिखा हमने, स्ट्रिंग ऑक्स, और मेन मेथड के अंदर देखिए ये हमारा माई मेथ मेथड भी स्टैटिक मेथड है, तो इसके लिए हमें ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की आवश्यकता नहीं है। आप डायरेक्टली स्टैटिक मेथड को डायरेक्टली आप मेन मेथड के अंदर से डायरेक्टली कॉल कर सकते हो। तो डायरेक्टली कॉल करने का मतलब है कि माई मेथ सीधे डायरेक्टली लिखकर हम लोग कॉल कर दे तो ये हमारा कॉल हो जाएगा। तो ये तो हमने प्रोग्राम तो समझ लिया कि क्या कैसे वर्क कर रहा है। अब इसका आउटपुट क्या आएगा, तो आउटपुट सिंपली अगर देखा जाए तो हम लोगों ने क्या किया है, प्रिंट कराने की कोशिश की है N O dot S T R और N O dot V L। हमने यहाँ पर N O dot S T R जो है एस टी आर और वी एल को बिल्कुल यहाँ पर बताया नहीं है, तो हम लोग डिफ़ॉल्ट वैल्यूज यूज़ करना चाह रहे हैं, तो हमारा आउटपुट टेस्टिंग 9000 आ जाएगा। तो आउटपुट की अगर बात की जाए तो आ जाएगा ये टेस्टिंग और 9000, ये हमारा आउटपुट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में हम लोग मार्कर एनोटेशन के बारे में बात करेंगे। कभी-कभी इंटरव्यूज में एक्सपीरियंस लेवल पे इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इस वीडियो के लिए धन्यवाद।